मैं न्यू कैरेक्टर स्किल टेस्ट करने के लिए ट्रेनिंग में गया। तो भाई साहब, जैसे कि मैंने आपको कल टू नाइट अपडेट के अंदर आपको बताया था कि यहाँ पे ये फीमेल कैरेक्टर आने वाला, तो फाइनली ये हमारे टॉप अप इवेंट में आ गया। अभी इसकी कैरेक्टर की स्किल क्या है, गेम प्ले करके आपको मैं बताऊंगा। पहले टॉप अप मैं कर लेता हूँ। जब तक मैं टॉप अप कर रहा हूँ, आप फटाफट वीडियो को लाइक, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे कर देना। और हाँ, यहाँ पे अगर आपको भी यहाँ पे टॉप अप फ्री में करना है तो मैंने कमेंट में लिंक दिया हुआ है रेडीम कोड का, वो लिंक पे क्लिक करके आप जल्दी से जाके रेडीम कोड ले लो। तो यहाँ पे मेरा टॉप अप हो चुका है सक्सेसफुल, इसको ओके कर लेते हैं और यहाँ पे हम आ जाते हैं अपने टॉप अप इवेंट में और देख सकते हो 100 डायमंड के टॉप अप पे यहाँ पे हमको मिल रहा है ये फीमेल कैरेक्टर और यहाँ पे इसका ये बंडल। तो चलो हम दोनों क्लेम कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने 100 डायमंड ये क्लेम कर लिया है और उसके बाद यहाँ पे हम इसको ओपन कर लेते हैं। तो चलो इसको हमने ओपन कर लिया है। अब इसकी स्किल की बात करते हैं। पहले हम इसको कैरेक्टर को ले लेते हैं। तो ये रहा character.
I didn't choose to lead.
अब इसको हम कर देते हैं Level up.
Leadership chose me.
तो फटाफट इसको हम लेवल अप करते हैं और ये रहा हमारा character.
I won't let you suffer.
और ये मैक्स हो पाएगा कि नहीं यार, थोड़ा सा दिक्कत मुझे लग रहा है क्योंकि मेरे पास, चलो हो जाएगा।
I won't let you suffer. I won't let you suffer. I won't let you suffer.
नहीं भाई नहीं हो पाया। अब इसके लिए हमें डायमंड लगाना पड़ेगा। नहीं यार, यहाँ पे तो गोल्ड लगा ही सकते हैं। तो चलो यहाँ पे हम बत्तीस हज़ार गोल्ड लगा देते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो लेवल अप मैंने पूरा मैक्स कर लिया है।
I won't let you suffer.
तो चलो यहाँ पे गेम प्ले टेस्ट करने से पहले हम पहले इसकी स्किल के बारे में जान लेते हैं। तो यहाँ पे जैसे कि मैंने आपको कल बताया था, अगर आप लोग नए हो तो आपको बता दूं, ये जो कैरेक्टर की स्किल है इसका फायरिंग रेट, मतलब जब गोली चलाती है उसका रेट ऑफ फायर बढ़ जाता है आठ परसेंट। और भाई यहाँ पे जैसे बंदे को हिट करेगा और उसके बाद इसका जो 15% फायरिंग रेट कन्वर्ट हो जाएगा मूवमेंट स्पीड में। और इसकी स्किल जो है वो पैसिव स्किल है, मतलब आप स्काइलर के साथ के कैरेक्टर के साथ या डीजे आलोक के साथ लेके खेल सकते हो। तो चलो अब इसको हम टेस्ट करके देखते हैं। मैं न्यू कैरेक्टर स्किल टेस्ट करने के लिए ट्रेनिंग में गया। अब यहाँ पे मैं जाने के बाद कंफ्यूज कि भाई यहाँ पे मैं रेट ऑफ फायर मैं कैसे टेस्ट करूँ, मतलब यार गोली तेज़ निकल रही है कि नहीं निकल रही है, ये स्किल है इसकी, लेकिन मैं टेस्ट कैसे कर सकता हूँ। भाई मैंने बहुत कोशिश किया ट्रेनिंग ग्राउंड के अंदर, लेकिन मुझे समझ में नहीं आ रहा है क्या सच में गोली ज़्यादा तेज़ निकल रही है क्या नॉर्मली स्पीड निकल रही है। तो उसके बाद मैंने सोचा लाओ ट्रेनिंग हटा के हम जाते हैं लोन वुल्फ में। अब लोन वुल्फ में भी वही हुआ, यहाँ पे भी मुझे समझ में नहीं आ रहा था क्या सच में मेरी जो न्यू स्किल है वो काम आ रही है कि नहीं, वो यूज सही में हो रही है कि भी नहीं सही से। तो यहाँ पे भी मैंने काफ़ी ट्राई किया और काफ़ी देर के बाद मुझे यहाँ पे भी नहीं समझ में आया। फिर मैंने एक आइडिया लगाया। वो आइडिया क्या है, मैं आ गया अपने ट्रेनिंग ग्राउंड के होम पे जहाँ पे हम गन खरीदते हैं। देखो यहाँ पे मैंने नॉर्मल कैरेक्टर लिया है जिसके साथ यहाँ पे मैंने न्यू कैरेक्टर की स्किल नहीं लगाया हूँ और इसको हम टेस्ट करेंगे ट्रेनिंग ग्राउंड के अंदर। तो यहाँ पे नॉर्मल कैरेक्टर लिया हूँ, उसके ऊपर टेस्टिंग किया हूँ, उसके बाद मैंने लिया है न्यू कैरेक्टर स्किल, उसके बाद इसके ऊपर मैंने टेस्ट किया है और दोनों के टेस्ट कंपैरिजन के रिजल्ट आपको मैं दिखाने जा रहा हूँ। पहले तो हम यहाँ पे नॉर्मल कैरेक्टर लिए जिसके अंदर यहाँ पे देख सकते हो स्किल नहीं लगी है लूना कैरेक्टर की। तो देखो यहाँ पे मैंने एम पी फोर्टी गन लिया है, इसके अंदर गोली है अट्ठाईस। तो हम इसका जो टेस्ट चालू करेंगे वो करेंगे हम सत्ताईस गोली से, ठीक है, सत्ताईस गोली से। तो पहले हम इसको पूरा जूम कर देते हैं और जूम करने के बाद हम यहाँ पे करेंगे क्या, जैसे ही 28 से 27 होगी वहाँ पे हम इसको कट करेंगे। देखो अब 27 हुआ, ये 27, देखो जैसे 27 होता है ऑन द स्पॉट हम कट करेंगे। यहाँ पे अब हम इसको कट कर देते हैं और ये जो हमारा पुराना पार्ट है इसको हम हटा देते हैं, जिससे हमारा जो कट टू कट रेट है, रेट ऑफ फायर का, वो हमको एग्जैक्ट मिले। और इससे आपको समझ में आएगा कि ये स्किल है क्या। देखो ये तो हमने 27 से चालू किया, अब इसको हम खत्म करेंगे एक गोली पे। जैसे 2 से एक गोली आएगा तब हम इसको खत्म करेंगे। तो देखो हम आ चुके हैं दो गोली पे, अब इसको हम करते हैं एक गोली। तो ये मैंने खींचा और ये एक, ये एग्जैक्ट करता हूँ मैं एकदम बराबर, ये एक गोली हो गया। देखो अभी यहाँ पे आपको कंफ्यूजन हो रहा होगा ये कर क्या रहा हूँ। देखो यार यहाँ पे आपको रेट ऑफ फायर एकदम परफेक्टली समझाने के लिए मुझे ये करना पड़ेगा। देखो अब यहाँ पे आपको देखना है ये टाइमर, ठीक है। ये जो 27 गोली जब मैंने फायरिंग करना स्टार्ट किया कंटिन्यू, तो यहाँ पे एक गोली जब तक बची है कितना टाइम लगा है, तो हम इसको नोट कर लेते हैं टाइम। यहाँ पे आप देखना, तो ये रहा मेरा स्टार्ट पॉइंट जो कि जीरो जीरो है। अब ये एम पी फोर्टी की जब गोली एक बची थी तो उसका टाइम क्या था, एक सेकेंड छह सौ एक मिली सेकेंड। तो हम इसको क्या करते हैं, नोट पैड पे नोट कर लेते हैं। क्या नोट करेंगे, एक सेकेंड छह सौ एक मिली सेकेंड, ठीक है। ये तो हमारा टेस्ट नंबर वन हो गया। इसी तरीके से हम तीन बार टेस्ट करते हैं। तो चलो यहाँ पे मैं सेकंड वाला भी कट कर लेता हूँ। देखो मैंने सेकंड वाला भी कट कर लिया है। अब इसको मैं ड्रैग करके ऊपर लाता हूँ। और इसका जो टाइमर है स्टार्ट पॉइंट देख लो, ये 27 पे है। अब इसका भी गोली जो खत्म होगा वो एक पे खत्म कर रहे हैं हम, ठीक है। तो इसका जो टाइमर है वो आया है एक सेकेंड 602 मिली सेकेंड। इसको भी हम नोट कर लेते हैं। देखो हर टेस्ट को हम तीन पार्ट में टेस्ट करके देखेंगे। तो ये तो दो हो गया। अब मैं तीसरा टेस्ट करता हूं फिर से। तो यहाँ पे देख सकते हो मैंने तीसरे टेस्ट के लिए भी मैंने कटिंग कर लिया है, मतलब मैंने 27 गोली से स्टार्ट किया है और यहाँ पे मैंने एक गोली पे खत्म किया है। तो अब मैं इसको ड्रैग करके ऊपर ला देता हूँ, मतलब ये तीनों टेस्ट एक साथ रहेगा। टेस्ट नंबर वन आपको दिखाया, टेस्ट नंबर टू, अब टेस्ट नंबर थ्री हम नोट कर लेते हैं। हमारा जो स्टार्ट पॉइंट था वो है सत्ताईस गोली पे, मतलब जीरो जीरो टाइमर पे, और इसका एंड पॉइंट है एक सेकेंड छह सौ दो मिली सेकेंड। हम इसको भी नोट डाउन कर लेते हैं। यहाँ पे हम कर लेते हैं one point six zero two करके। तो ये नॉर्मल कैरेक्टर, मतलब जो हमारी लूना कैरेक्टर है उसके साथ अभी टेस्ट नहीं किए हैं। तो यहाँ पे पूरी जो एम पी फोर्टी की छब्बीस गोली निकली वो निकली है एक सेकेंड छह सौ दो मिली सेकेंड में, ठीक है। अब हम टेस्ट करते हैं यहाँ पे लूना कैरेक्टर के साथ। तो चलो अब हम यहाँ पे इसको कटिंग कर लेते हैं और ये लूना कैरेक्टर की भी कटिंग हम करेंगे 27 गोली से, ठीक है। यहाँ पे मैंने लूना का सेट कर दिया। अब ये क्या, तो यहाँ पे मैंने लूना वाला, तो यहाँ पे मैंने लूना की कटिंग कर लिया। जो पुराने तीन टेस्ट थे उसको हम डिलीट कर देते हैं। तो यहाँ पे मैंने डिलीट कर दिया और ये लूना का जो टेस्ट है यहाँ पे आपको बता दूं तो यहाँ पे देख सकते हो जो इसका स्टार्ट पॉइंट है वो है 27 गोली से और टाइमर देख लो जीरो जीरो है और इसका जो एंड पॉइंट है वो एक गोली पे है और इसका टाइमर है one second four sixty eight milli second. तो अब इसको हम नोट कर लेते हैं। देखो भाई बहुत फर्क पड़ गया है, एक सेकेंड 468 मिली सेकेंड। तो भाई साहब यहाँ पे लमसम हमारा 180 या 200 मिली सेकेंड का फर्क है। चलो अब हम सेकंड टेस्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने सेकंड टेस्ट को कट कर लिया, अब इसको ड्रैग करके हम ऊपर ला देते हैं और यहाँ पे देखते हैं। देख सकते हो 27 गोली से स्टार्ट पॉइंट है, जीरो जीरो है और यहाँ पे जो एंड पॉइंट है वो है एक सेकेंड 401 मिली सेकेंड। तो यहाँ पे हम इसको भी नोट कर लेते हैं और यहाँ पे भाई साहब बहुत कम आया ये बार तो 401 मिली सेकेंड। तो चलो यहाँ पे हम तीसरा टेस्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने तीसरा टेस्ट भी कट कर लिया और इसको मैं ड्रैग करके ऊपर ला देता हूँ, ठीक है। तो देखो इसका जो स्टार्ट पॉइंट है वो है 27 गोली से और जीरो जीरो टाइमर है। अब इसका जो एंड पॉइंट है वो है एक गोली पे और यहाँ पे आप देख सकते हो जो इसका टाइमर है एक सेकेंड 468 मिली सेकेंड। तो यहाँ पे हम इसको कर लेते हैं नोट 1.468। तो चलो यहाँ पे आपको रिजल्ट दिखाता हूँ नॉर्मल कैरेक्टर के साथ और लूना कैरेक्टर के साथ क्या रिजल्ट निकला है। तो यहाँ पे आपको बता दूं 1000 मिली सेकेंड को एक सेकंड बोला जाता है, तो 1000 और ये 600 मतलब 1601 मिली सेकेंड। तो देखो यार 1601 मिली सेकेंड डिवाइड बाय कितना गोली, 26 गोली, मतलब हर 61.5 सेकंड में आपका एम पी फोर्टी की एक गोली निकल रही है। तो यहाँ पे हम नोट कर लेते हैं 61.57, ठीक है, एक गोली का रेट। और अब हम यहाँ पे लूना कैरेक्टर के साथ टेस्ट करते हैं। तो यहाँ पे लूना कैरेक्टर का आप देख सकते हो चौदह सौ अड़सठ, तो चौदह सौ अड़सठ डिवाइड बाय 26 गोली, तो यहाँ पे आ रहा है रिजल्ट 56.46 मिली सेकेंड में एक गोली निकल रही है। तो देखने में आपको 5 मिली सेकेंड का फर्क लग रहा है, लेकिन ये फर्क बहुत है, अभी आपको बता देता हूं। तो जो नॉर्मल कैरेक्टर का टाइमर है वो 1601 मिली सेकेंड है, अब इसको माइनस करते हैं 1468 से, मतलब 133 मिली सेकेंड का यहाँ पे भाई साहब फायदा मिल रहा है ये कैरेक्टर को। और भाई साहब ये 133 मिली सेकेंड भाई साहब बहुत काम लायक है। अभी आपको बता दूं एम पी फोर्टी में हमने गोली कितना यूज किया था, 27 से 1 के बीच में, तो यहाँ पे 26 गोली यूज हो रही थी। तो यहाँ पे जो हमारा रिजल्ट निकला था 133 मिली सेकेंड हमको फायदा मिल रहा है ये न्यू कैरेक्टर के साथ, ठीक है। तो चलो 133 डिवाइड बाय 61.57, तो यहाँ पे आप देख लो आपको दो गोली से ज्यादा का फायदा मिल रहा है। मतलब एनिमी ने, मतलब कि सामने वाले बंदे ने आप पे 10 गोली उतारी तो आप वही टाइम पे आप 11 गोली उतार लोगे। और आपको पता है एक गोली का डैमेज 23-23 पड़ता है, तो भाई साहब एक एक्स्ट्रा गोली आपकी निकल जाएगी। मतलब यहाँ पे एनिमी ने या बंदे ने यहाँ पे 20 गोली उतारा अपनी एम पी फोर्टी की, तो यहाँ पे आप 22 गोली उतार लोगे, दो गोली एक्स्ट्रा। तो इसी तरीके से यहाँ पे आपको फायदा मिलने वाला है एक एक गोली का। तो यहाँ पे मैंने डीप में आपको ये कैरेक्टर की स्किल मैंने आपको समझा दी कि ये कैरेक्टर कितना फायदेमंद है। तो भाई साहब यहाँ पे आपको समझ में आ गया हो कि ये कैरेक्टर की स्किल किस तरीके से काम कर रही है, रेट ऑफ फायर बढ़ा देती है, जिससे आपको भाई साहब गोली चलाने में बहुत मदद मिलने वाली है। मतलब अगर आप कस्टम खेल रहे हो या सीएस खेल रहे हो, कोई भी गेम खेल रहे हो और आपने डबल रेट ऑफ फायर आपकी स्किन है, तो भाई साहब उसके साथ तो और धमाल मचा देगी। अगर नॉर्मल स्किन है तो भी आपका रेट ऑफ फायर बढ़ा देगी। तो अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव हेल्पफुल लगी तो वीडियो को लाइक करके जाना यार, बहुत मेहनत लगी है वीडियो को बनाने के लिए, तो लाइक सब्सक्राइब करके जाना, दिल से अच्छा लगेगा।